हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास शाक्य और इस टिप्स एंड ट्रिक्स की सीरीज़ में हम देखेंगे कि किस तरीके से सी शार्प डॉट नेट का यूज़ करके ASP.NET में हम एक ऐसा वेब एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं जो कि session मैनेज करता है। ठीक है, session जो होता है वो एक ऐसा वेरिएबल होता है जो स्पेसिफिक टू यूज़र होता है, एक यूज़र का स्पेसिफिक session यूज़र के लिए होता है। ठीक है, वो एप्लीकेशन लेवल पे सारे यूज़र्स पे एप्लीकेबल नहीं होता, वो एक यूज़र के लिए पर्टिकुलरली उसी के लिए होता है और हर यूज़र के लिए वो अलग-अलग अपने तरीके से मेंटेन होता है और कोई एक यूज़र दूसरे यूज़र के लिए वो session वेरिएबल्स को देख नहीं सकता। वो सारे के सारे ट्रांसपेरेंट वैल्यूज़ हैं, अपने एंड पे रहती हैं और दूसरे के एंड पे दूसरे यूज़र को दिखाई नहीं देती, दूसरे क्लाइंट को दिखेंगी नहीं। तो आइए देखते हैं किस तरीके से हम session मैनेज कर सकते हैं अपने ASP.NET web application में। सो session मैनेज करने के चार तरीके हैं, जिसमें से दो तरीके आज मैं डिस्कस करूंगा। एक तो होगा आपका InProc और दूसरा होगा आपका स्टेट सर्वर के थ्रू। ठीक है, दोनों के जो प्रॉस एंड कॉन्स हैं, उसके क्या लाभ हैं, क्या हानियां हैं, एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस जिसको कहते हैं इंग्लिश में, वो क्या है वो देखेंगे। तो आइए सबसे पहले एक छोटा सा प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं और इसका नाम रखते हैं टेस्ट session. ठीक है, और इसे मैं क्रिएट करता हूँ प्रोजेक्ट्स के अंदर and let's see, empty web project create करते हैं। यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर एक वेब पेज फटाफट ऐड कर देते हैं, वेब फॉर्म वन, इसका नाम रखा वेब फॉर्म वन, और इस वेब फॉर्म वन पे हम एक बटन ऐड कर देते हैं। ठीक है, ठीक है, और इस बटन पे हम ऐसा कोड लिखेंगे कि जैसे ही हम इसको क्लिक करें ये नेक्स्ट पेज पे जाए, और नेक्स्ट पेज भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। कौन सा होगा हमारा next page? So it will be web form two, ये अगला पेज होगा हमारा। ठीक है, इसमें हम दो टेक्स्ट बॉक्स ऐड कर देते हैं। ये मैं क्यों ऐड कर रहा हूँ, जस्ट आप देखते जाइए क्यों ऐड कर रहा हूँ वो मैं आपको बता दूंगा। एक टेक्स्ट बॉक्स का नाम है टेक्स्ट बॉक्स वन और दूसरे का नाम है टेक्स्ट बॉक्स टू। ठीक है, अब जरा कुछ बेसिक्स की बात करते हैं। वेब फॉर्म वन पे आते हैं। आपने देखा होगा कि कई बार क्या होता है कि आप एक पेज पे जैसे आप login कर चुके हो, तो login करने के बाद आपका यूजर नेम हो गया, जो कि अब आपके सिस्टम में, अब आपके एप्लीकेशन के पास आ गया, आपके एप्लीकेशन को पता लग गया कि ये यूजर है। बट एक पेज से जैसे ही दूसरे पेज पे जाते हो तो वो दूसरा पेज क्या होता है, वो दूसरा पेज एक नई एच टी टी पी रिक्वेस्ट होती है। जैसे यहाँ पे मैं एक नेक्स्ट पेज पे कोड लिख देता हूँ, रिस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट।
इसका मतलब होता है कि जैसे ही इस बटन को कोई क्लिक करेगा वो क्या करेगा, वो दूसरे वेब पेज को डायरेक्ट करेगा, यानी उस दूसरे वेब पेज को ओपन कर देगा। और उस वेब पेज का नाम क्या है, web form two dot A S P X, ठीक है, ये उसका नाम है, रिस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट। तो जैसे ही ये बटन क्लिक होगा वेब पेज वन पे, वेब फॉर्म वन पे, वैसे ही वेब फॉर्म टू हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। और वेब फॉर्म टू पे ये दो जो आपके टेक्स्ट बॉक्स हैं इनको जरा दूर दूर कर देते हैं ताकि थोड़े अच्छे लगें। तो ये जो है दोनों टेक्स्ट बॉक्स आपको यहाँ पे डिस्प्ले होंगे। सॉरी, यहाँ पे टेक्स्ट चेंज ज़बरदस्ती ऐड होने लगा, तो यहाँ पर आप कर सकते हो इसे, और इसे थोड़ा सा मैं नीचे कर देता हूँ, ठीक है। तो ये दो टेक्स्ट बॉक्सेस हैं। अब जैसे ही आप इस वेब पेज से, वेब फॉर्म वन से वेब, वेब फॉर्म टू पे जाते हो, इस वेब फॉर्म वन को ओपन करने के लिए जो रिक्वेस्ट जाती है सर्वर पे वो एक अलग रिक्वेस्ट है, ठीक है। और दूसरा, जब हम यहाँ से रिस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट कर देते हैं, वेब फॉर्म टू ओपन करने को कहते हैं, तो वो रिक्वेस्ट जो पिछली बार आई थी और उससे जो रिस्पॉन्स हमारे पास आया था, जो वैल्यूज हमने स्टोर की थी, वो वैल्यूज अब मेंटेन नहीं रहेंगी दूसरे पेज के लिए। दूसरा पेज ऐसे ही उनको नहीं देख सकता, ठीक है। तो अगर मान लो हमने किसी एक यूजर का डेटा लिया है डेटाबेस से पहले पेज पे, और अगर हम दूसरे पेज पे जाएं और फिर से हमें यूजर नेम की जरूरत हो, तो क्या हम दोबारा क्वेरी करेंगे डेटाबेस में? साउंड्स गुड? नहीं, वो लॉजिकल भी नहीं है, सही भी नहीं लगता। तो उस चीज को मैनेज करने के लिए हमारे पास कई तरीके होते हैं। एक तरीका तो होता है mvc, जो हमारा मॉडल व्यू कंट्रोलर होता है, उसमें व्यू स्टेट मेंटेन रखना। तो व्यू स्टेट के थ्रू हम एक जगह से दूसरी जगह, एक व्यू से दूसरे व्यू पे डेटा पास करते रहते हैं, ठीक है। एक तरीका तो वो होता है। सिंस ये mvc एप्लीकेशन नहीं है, हम डिस्कस कर रहे हैं नॉर्मल वेब फॉर्म एप्लीकेशन की, तो यहाँ पर हम किस तरह से मेंटेन करेंगे, उसको मेंटेन करने का तरीका होता है आपका session वेरिएबल्स के थ्रू, ठीक है। एक पर्टिकुलर यूजर के लिए हम session वेरिएबल्स यूज कर लेते हैं, ठीक है। सपोज करो कि जब हमारा पेज लोड हुआ था तो उसी समय हमने क्या किया कि दो वैल्यूज हमने डेटाबेस से निकाली। एक वैल्यू थी किसी यूजर का नाम और दूसरी वैल्यू थी उसकी एज, ठीक है, या फिर उसका एड्रेस। उसका एड्रेस और उसका नाम निकालते हैं। तो ये दो वैल्यूज हम एक session वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। कैसे स्टोर करेंगे? session और यहाँ पे लिखेंगे नेम, ठीक है। ये एक मैप की तरह मेंटेन होता है। मैप में जैसे यहाँ पर ये की हो गई जो आपने दिया, ये की हो गई, और यहाँ पर जो आप देंगे वो हो गई वैल्यू। सपोज ये डेटा आप, आपका डेटाबेस से आ रहा है, ठीक है। हमने इसको यहाँ पर अपनी तरफ से डमी डेटा दे दिया, डेटाबेस से कनेक्टिविटी नहीं कर रहा मैं अभी। यहाँ पे सीधे हम एक डमी डेटा दे देते हैं और यहाँ पर हमने डाल दिया एड्रेस, और इस एड्रेस को हमने क्या किया, यहाँ पे डाल दिया नोएडा सेक्टर 350, ठीक है, जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो ये हमने दे दिया, यहाँ पर नेम और एड्रेस दे दिया। अब इस पेज पर ये दो वैल्यूज हमने session में स्टोर कर ली हैं। अब इसी वैल्यू को अगर हमें किसी दूसरे पेज पे चाहिए, क्योंकि वो पूरा का पूरा पेज हमारा एप्लीकेशन ही तो है, अगर हमें वहां पर चाहिए तो क्या हम दोबारा से ये नेम और एड्रेस निकालने जाएं? बेटर कि हमारे पास कहीं स्टोर हो ताकि हम उस इस वैल्यू को बार बार यूज कर सकें। तो आइए देखते हैं वेब फॉर्म टू पे इसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो आप एक वेब फॉर्म टू पे आइए। अब यहाँ पर वेब फॉर्म टू पे भी एक बटन ऐड कर दीजिए और इस बटन पर आप लिख दीजिए, इसको नीचे ले आते हैं, बड़ा ही ढीठ है, सो अगर नहीं हुआ तो मैं बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करूँगा, मैं सीधे इस पे लिख दूंगा क्योंकि मेन पर्पज़ है हमारा इसका डेमो देखना। गेट session वैल्यूज़, ठीक है, session वैल्यूज़ हमें निकालनी है जो कि पास हुई हैं। अब इस पूरे एप्लीकेशन में जब तक ये एप्लीकेशन रन करेगा तब तक जो है session हमारा वैलिड रहेगा, ठीक है। और हम देखते हैं क्या होता है, गेट session वैल्यूज। अब यहाँ पे हम लिखेंगे text box one dot text is equal to क्या, हम लिखेंगे session और यहाँ पर वैल्यू देंगे नेम और यहाँ पर हम दे देंगे टू स्ट्रिंग। तो ये स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हमें ये वैल्यू डिस्प्ले कर देगा। और टेक्स्ट टू में, टेक्स्ट बॉक्स टू में हम क्या करेंगे, उसके टेक्स्ट में हम देंगे session A double D R E double S address dot to string. तो अब टेक्स्ट बॉक्स वन में और टेक्स्ट बॉक्स टू में ये दोनों session वेरिएबल्स जो हमने वहां मेंटेन किए थे, अब यहाँ पर इन दोनों वैल्यूज को हम मेंटेन कर, यहाँ पर उन दोनों, उन दोनों वैल्यूज को हम फेच कर लेंगे, ठीक है। और अब session वेरिएबल्स के बारे में अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये session मेंटेनेंस का जो काम मैं कर रहा हूँ, ये अभी जो मेंटेनेंस का काम कर रहा हूँ मैं, इसको कहते हैं InProc maintenance, InProc session maintenance, ठीक है। ये कैसे डिसाइड होता है कि InProc जो session मेंटेनेंस है, InProc session मेंटेनेंस ऐसे डिसाइड होता है कि बाय डिफॉल्ट तो InProc ही होता है। और दूसरी चीज ये होती है कि web.config में यहाँ पर अगर आप देना चाहो तो आप दे भी सकते हो sessionstates, यहाँ पे एक वेरिएबल होता है, यहाँ पर इसका मोड होता है, मोड में आपने नाम दे दिया InProc, अगर आपने मोड में नाम InProc दे दिया तो आपका sessionstate inproc है, अगर नहीं भी दिया तो भी बाय डिफॉल्ट क्या होता है, InProc होता है। InProc का मतलब क्या होता है, ठीक है, InProc का मतलब ये होता है, यहाँ पर हम इसे कमेंट कर देते हैं और यहाँ पर लिखते हैं comment, the InProc is for When client is managing the session variables, not client, when a single, when a process जिसका नाम ASP net underscore WP होता है, WP या WEP dot EXE होता है, वो मेंटेन करता है वेब पेज। ठीक है, तो जैसे ही आप इस session वेरिएबल को स्टोर करते हो सर्वर पे, वैसे ही वहां पे एक ASP net web, uh, W P dot E X E चल रही होती है उस वेब सर्वर पे, और वही इसको मेंटेन करने का काम करती है। ठीक है, जैसे ही आप session वेरिएबल स्टोर करते हो, वो मल्टी थ्रेडेड एप्लीकेशन होता है A S P dot net, A S P net W P dot E X E, और ये आपके session वेरिएबल्स को स्टोर करने का काम करने लगता है। जितने भी यूजर्स आएंगे उन सब के लिए वो एक एक थ्रेड ओपन करता है। जैसे आप एक यूजर हो, दूसरा कोई क्लाइंट है, अगर उसने भी कहीं से वेब पेज ओपन किया है तो उसके लिए भी ये एक थ्रेड स्टार्ट कर देगा और उसके session वेरिएबल्स को स्टोर करने लगेगा। और जब वो अपने लिए session वेरिएबल्स को रिट्रीव करना चाहेगा तो ये उसको session वेरिएबल्स प्रोवाइड भी कर देगा, उनकी वैल्यूज। ठीक है, तो ये इस तरीके से काम करता है। इसके एडवांटेज क्या है, ये फास्ट है। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, जहां पे वेब सर्वर है वहीं पर है और ये फास्ट है, फटाफट वहीं से कर लेगा। लेकिन इसको क्या हम उस केस में यूज कर सकते हैं जब मल्टीपल सर्वर्स हो हमारे पास, मल्टीपल वेब सर्वर्स हो। आजकल ऐसे भी एप्लीकेशंस बनने लगे हैं जहां पर मल्टीपल सर्वर्स भी हो सकते हैं, मल्टीपल वेब सर्वर्स भी हो सकते हैं। एक रिक्वेस्ट आपकी जा रही है वेब सर्वर वन पे और दूसरी रिक्वेस्ट जाती है वेब सर्वर टू पे, इस तरह के भी सर्वर्स आजकल होते हैं। तो उस केस में क्या ये काम करेगा? उस केस में तो ये काम ही नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने session वेरिएबल एक जगह पे स्टोर किए हैं और एक वेब पेज के लिए रिक्वेस्ट जा रही है सर्वर वन पे और दूसरे वेब पेज के लिए जा रही है सर्वर टू पे, और आपका जो मेंटेनेंस आपने किया है सर्वर वन पे किया है, अगर आपने session बनाते समय उस सर्वर पे रिक्वेस्ट गई थी जो कि सर्वर वन है, तो क्या होगा अगर सर्वर टू पे आपकी रिक्वेस्ट जाती है तो वहां पर जो ASP.NET W dot, W P dot E X E run कर रही है उसे ये पता नहीं चलेगा। ठीक है, अगर उसे ये पता नहीं चलेगा तो वो कैसे आपको वैल्यू रिट्रीव करके देगा? नहीं दे पाएगा। इसलिए ये जो तरीका है InProc मेथड है, जो कि session को मेंटेन करने का InProc मेथड है, वो तभी यूजफुल है जब आपका सिंगल सर्वर एप्लीकेशन हो, सिंगल वेब सर्वर एप्लीकेशन हो। मल्टीपल वेब सर्वर एप्लीकेशंस के केस में ये आपका काम नहीं करेगा। तो आइए अब देखते हैं कैसे इसको हम मेंटेन करते हैं। ये इसका म-, इसमें बस इतना ही है, इसमें जानने लायक इतना ही है। इंटरव्यूज में अगर आप कहीं दे-, देने जाते हो, कहीं पर अगर आप इंटरव्यू देते हो तो वहां पर भी ये चीज पूछी जा सकती है, बट इससे ज्यादा कोई आपका, आप में इंटरेस्ट नहीं लेगा इस चीज को जानने के लिए। ठीक है, अब आते हैं web form one dot A S P X पे, जहां पे हम थे। यहाँ पे हमने जैसे ही पेज लोड हुआ जैसे ही पेज लोड हुआ हमने दो session वेरिएबल्स स्टोर कर लिया और उसके बाद हमने क्या किया, जैसे ही बटन क्लिक होगी वैसे ही हम वेब फॉर्म टू ओपन करेंगे और वेब फॉर्म टू पे गेट session वैल्यूज करते ही हम नेम और एड्रेस को उन दोनों टेक्स्ट बॉक्स में लोड करके डिस्प्ले कर देंगे। तो आइए देखते हैं किस तरह से एग्जीक्यूट होता है ये। मैंने वेब फॉर्म टू ओपन कर दिया है। Let me just stop it and web form one को ओपन करता हूँ मैं। इसको स्टॉप कर देते हैं। वेब फॉर्म वन पे आता हूँ मैं और वेब फॉर्म वन को चलाते हैं। ठीक है, ये वेब फॉर्म वन ओपन हो रहा है और जैसे ही वेब फॉर्म वन ओपन होगा वैसे ही दोनों session वेरिएबल्स स्टोर हो जाएंगे behind the code, code behind में, कोड बिहाइंड के थ्रू। और उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे ये आगे बढ़ता है। यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे हम जाएंगे। इस समय तक अब ये पेज लोड हो चुका है। जब ये पेज लोड हो चुका है तो इसका मतलब ये है कि हमारा पेज लोड, जो पेज लोड इवेंट थी उसके अंदर हमने जो लॉजिक लिखा था कि स्टोर these session variables, उन session वेरिएबल्स के एट्रीब्यूट्स के साथ वो स्टोर हो गए, उनकी वैल्यूज के साथ, की वैल्यू पेयर के साथ वो स्टोर हो गए। जैसे ही हम नेक्स्ट पेज पे जाएंगे, अब यहाँ पर इस पेज पे जब हम आ गए हैं तो वो जो session वेरिएबल्स हैं वो हमारे मेंटेन्ड हैं। ठीक है, वो हमारे session वेरिएबल्स मेंटेन्ड हैं और जब वो मेंटेन्ड हैं तो उस केस में अब हम यहाँ पे हम उनको रिट्रीव भी कर सकते हैं। आपने देखा वहां पे मेंटेन किया था विकास शाक्य और नोएडा सेक्टर 350, यहाँ पर ये दोनों आ गए। ठीक है, इसको थोड़ा डायनेमिक भी बना सकते हैं, थोड़ा डायनेमिक बनाएंगे तो अच्छा लगेगा। आप वहां पर वेब फॉर्म वन पे आप यहाँ पर बजाय इसके कि आप यहाँ पेज लोड इवेंट पे इसको दें, आप चाहें तो यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स ऐड कर सकते हैं वेब फॉर्म वन पे, और यहाँ टेक्स्ट बॉक्स पे ऐड करने के बाद आप कोई बटन बना सकते हैं कि हाँ store these values in session, और उसके बाद नेक्स्ट पेज करके उस पेज पे रिट्रीव करके देख सकते हैं अपनी मर्जी की वैल्यू। तो वो आप करके देख लीजिएगा, मेरा पर्पज यहाँ पे session के कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना है। ठीक है, तो अब हमने यहाँ पर जो किया था वो किस तरह का था, InProc था। अब हम जो करने जा रहे हैं that will be not InProc, that will be state server based. ठीक है, अब जरा उसको समझते हैं कि स्टेट सर्वर बेस्ड एप्लीकेशन होता क्या है, state server based session management होता क्या है। ठीक है, इसको मैं हटा देता हूँ, सॉरी इसको मैं यहीं रहने देता हूँ और इसको कमेंट कर देता हूँ टोटल, ताकि आप इसकी अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप यहीं पे ले लें। इसको मैं थोड़ा और खींच देता हूँ सो that अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो अभी ले लें, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, या फिर आप नोट कर सकते हैं कहीं पर। और अब मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर मैं एक नया ऐड करता हूँ। बाकी सारा कुछ वैसा ही रहेगा, session वेरिएबल्स को स्टोर करने का तरीका वही है, लेकिन यहाँ पर web.config के थ्रू हम ये बताते हैं कि हम session को मेंटेन कैसे कर रहे हैं, हम InProc मेंटेन कर रहे हैं या स्टेट सर्वर के थ्रू मेंटेन कर रहे हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं स्टेट सर्वर की। ठीक है, इसको मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ और यहाँ पे से ऐसे करता हूँ और यहाँ पर मैं इसका नाम देता हूँ स्टेट सर्वर, ठीक है। स्टेट सर्वर मोड हमारा होगा, लेकिन स्टेट सर्वर देने से सिर्फ नहीं होगा। ये एक ऐसा सर्वर होता है जो session को एक्सप्लिसिटली हमारे लिए मेंटेन करता है, और ये सेम नहीं होता, सेम सर्वर से, अ, मतलब सेम हो भी सकता है और सेम नहीं भी हो सकता है उस वेब सर्वर के जिस वेब सर्वर पे आपका एप्लीकेशन रन कर रहा है, ठीक है। जैसे अभी तो मेरा वेब एप्लीकेशन जिस सर्वर पे रन कर रहा है, जिस मशीन पे रन कर रहा है, वही सब कुछ है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है जब हमारा मल्टीपल सर्वर्स हों, जैसे कि मैंने पिछला केस बताया था जहां पे मल्टीपल वेब सर्वर्स हों, वहां पर आप session मेंटेनेंस ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है, InProc सर्वर के थ्रू नहीं कर सकते। अगर आपका ज्यादा से ज्यादा सर्वर्स हैं, दो या तीन सर्वर्स हैं, वेब सर्वर्स हैं, जिसके थ्रू आपका, अ, एप्लीकेशन जो वेब एप्लीकेशन है वो मेंटेन हो रहा है, ठीक है, उस केस में आपका ये स्टेट सर्वर काम आएगा। क्योंकि स्टेट सर्वर क्या होता है, ये एक सर्विस होती है, ये सर्विस किसी एक मशीन पे रन कर रही है या फिर अलग भी रन कर सकती है, किसी एक स्टेट सर्वर पे भी रन कर रही है या सारे स्टेट सर्वर को छोड़ के किसी और सर्वर पे रन कर रही है। लेकिन ये सर्विस क्या हो जाती है, ये सर्विस एक इंडिपेंडेंट सर्विस हो जाती है, इसका किसी सर्वर से कोई लेना देना नहीं होता, ये अपनी तरफ से सर्वर मेंटेन कर रही है, कुछ वैल्यूज अपने पास, कुछ आइडेंटिफायर्स अपने पास रख लेती है, जिससे कि ये जान जाती है कि ये session वेरिएबल किसके लिए है, किस यूजर के लिए है। और उसके बाद जब आप उससे रिक्वेस्ट करते हो या फिर आप उसमें ऐड करते हो session वेरिएबल्स, तो ये जो सर्वर होता है वो सर्वर ही मेंटेन कर रहा होता है उन वेरिएबल्स को, ठीक है। और वो सर्वर कौन सा होता है मैं अभी बताऊंगा, बस यहाँ पर आप एक छोटा सा नोट ऐड कर लीजिए, it's a separate server bracket में maybe from the web server but is totally independent of any web server. किसी भी वेब सर्वर से ये इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। भले ही किसी वेब सर्वर, जहां पे कोई वेब सर्वर चल रहा है वहीं पर आपने ये सर्विस चला रखी हो स्टेट सर्वर की, अगर वहां पर भी चला रखी है तो भी ये सर्वर अपने आप में अलग है, ठीक है। आपको वो टेंशन नहीं लेनी है कि मेरे अगर कई सर्वर्स हैं, कई वेब सर्वर्स हैं तो मेरा session कैसे मेंटेन होगा, जो कि आपको पहले वाले केस में हो रहा था। दूसरे वाले केस में ऐसा नहीं होगा, स्टेट सर्वर के केस में ये एक अलग सर्विस है, ये उसको मेंटेन करेगी, ठीक है। तो अब देखते हैं वो सर्विस कौन सी होती है। सर्विस के लिए आप यहाँ आइए, यहाँ पे सर्विसेज पैनल में सर्विसेज डॉट एम एस सी यहाँ पर अगर आप लिखते हैं वो तो आपको पता ही होगा, सर्विसेज डॉट एम एस सी आप यहाँ पे लिखिए एम एस सी, जैसे ही आप लिखेंगे वैसे ही सर्विसेज ओपन हो जाएंगी और आपके सामने ये आ जाएगा। यहाँ पे एक सर्विस आपको दिखेगी ASP.NET state service। आप देखेंगे बाय डिफॉल्ट ये स्टॉप्ड है, इसको स्टार्ट करना पड़ता है। अगर आप इसको स्टार्ट नहीं करोगे तो क्या होगा, ये सर्विस नहीं चलेगी, ये आपका session मेंटेनेंस नहीं हो पाएगा। तो अभी इसको स्टॉप रखते हैं ताकि मैं आपको एग्जांपल दे पाऊं, ठीक है। अब एक काम और करते हैं, अब यहाँ आते हैं, यहाँ पर एक चीज़ और आपको करनी होगी, यहाँ पर एक जो है स्टेट कनेक्शन स्ट्रिंग देनी होगी। इस स्टेट कनेक्शन स्ट्रिंग में आपको ये बताना पड़ता है कि मेरा वो सर्वर कौन सा है, उसका नाम क्या है, ठीक है, उस सर्वर का नाम क्या है और उस किस पोर्ट पे ये स्टेट सर्विस रन कर रही है, ठीक है। अब आपको पोर्ट देखना है, आपने सर्विस तो देख ली लेकिन हर सर्विस किसी ना किसी पोर्ट पे रन करती है, तो इसकी सर्विस की पोर्ट देखने के लिए आपको रजिस्ट्री में आना होगा। सॉरी, ये रही रजिस्ट्री, और इस रजिस्ट्री में अगर आप आओगे तो ये पाथ आप ध्यान से देख लो। माई कंप्यूटर में एच की लोकल मशीन, सिस्टम, सिस्टम के अंदर current control set, current control set के अंदर सर्विसेज, सर्विसेज के अंदर ASP net underscore state और उसके अंदर पैरामीटर्स। इन पैरामीटर्स में जब आप आओगे तो आपको यहाँ पर पोर्ट दिखाई देगा। इस पोर्ट की वैल्यू आप देख लो कितनी है। इस पोर्ट की वैल्यू अगर आप डेसिमल लगा यहाँ पे देखो तो four twenty four twenty four, four two four two four, ये इसकी वैल्यू है, ठीक है। यही पोर्ट नंबर आपको वहां मेंशन करना होगा with the name of the server, ठीक है। आई होप कि आप इसको नेविगेट कर पाओगे, अगर नहीं भी कर पाओगे then let me show you. H की लोकल मशीन में गए, सिस्टम में गए, फिर इसके बाद सर्विसेज में गए, सर्विसेज के बाद आप गए जो है करंट कंट्रोल सेट में आप पहले गए, सिस्टम के बाद आप करंट कंट्रोल सेट में गए, करंट कंट्रोल सेट के बाद आप सर्विसेज में गए, सर्विसेज के बाद आप गए ASP net state में, और उसके बाद आप यहाँ पे आए पैरामीटर्स में। इस पैरामीटर्स में आपको पोर्ट नंबर दिखाई देगा, ठीक है। अब इस पोर्ट नंबर में आप क्या करोगे, इस पोर्ट नंबर को आप नोट कर लोगे 42424 और आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे उसको। यहाँ पर आपको देना है TCP IP is equal to localhost. ये तो मेरी अपनी मशीन है, अगर आपका लोकल होस्ट ना होता कोई और मशीन होती तो आप उसका नाम देते, और यहाँ पर आप क्या दोगे 42424, वो पोर्ट नंबर दोगे, ठीक है। अब ये स्टेट सर्वर आपके स्टेट को मेंटेन करेगा, ठीक है। इसका फायदा क्या है इस स्टेट सर्वर का? इसका फायदा ये है, इसके ऊपर फायदा है ASP.NET WP के ऊपर फायदा है, जो InProc सर्वर के ऊपर जो फायदा मिलना है वो ही मिलेगा। InProc सर्वर में ये फायदा नहीं हो रहा था कि अगर मल्टीपल वेब सर्वर्स हों तो आप मेंटेन नहीं कर पाओगे session, लेकिन इस केस में क्या होगा, आप मल्टीपल वेब सर्वर्स के केस में भी session को मेंटेन कर पाओगे। यही इसका फायदा है ASP, ASP net WP के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो अब आप ये देखो कि इसका नुकसान अगर हम देखें तो नुकसान ये है कि सिंस ये एक अलग सर्विस की तरह चल रहा है तो उस सर्विस तक एक TCP/IP रिक्वेस्ट जाएगी, तो उस रिक्वेस्ट के जाने में एक डिले होगा, एक ओवरहेड होगा ये, तो यही नुकसान है। बट ये इतना बड़ा नहीं है अगर आप session मेंटेन कर रहे हो और बेसिकली अगर आप दो तीन वेब सर्वर्स यूज़ कर रहे हो और एक सबनेट के अंदर वो सारे वेब सर्वर्स हैं ही, तो फिर इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ठीक है, तो पहला वाला सबसे फास्ट है, ये स्टेट सर्वर उससे थोड़ा कम फास्ट है। ठीक है, ये स्लो होता है, इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी स्लो होती है, बट इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। आपकी मजबूरी हो जाती है जब आप एक से ज़्यादा वेब सर्वर यूज़ करते हैं, तो इसी तरह से आपको यूज़ करना पड़ता है स्टेट सर्वर। अब आइए इसको चला के देखते हैं, वेब फॉर्म वन को फिर से ओपन करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या कुछ मेंटेन होता है या नहीं होता है। आप यहाँ पर जैसे ही इसको लोड करेंगे, जैसे ही आपका वेब फॉर्म वन ओपन होगा, आपको एक एक्सेप्शन आएगी जो आपको ये बताएगी कि आपकी सर्विस नहीं चल रही है। Unable to make the session state request to the session state server, please ensure that the ASP.NET state service is started and the client and the server ports are same. ठीक है, तो क्लाइंट और पोर्ट सर्वर पोर्ट आपको मेंटेन करने हैं। क्लाइंट तो मेरा है ही, अब सर्वर पोर्ट मुझे सही डालना था, वो डाल दिया। प्रॉब्लम कहाँ हो रही है? प्रॉब्लम यहाँ हो रही है कि ये सर्विस स्टार्टेड नहीं है, तो हम इस सर्विस को स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, अगर स्टार्टेड नहीं है तो वही एरर आएगी। स्टार्ट करते हैं, अब वो एरर नहीं आनी चाहिए। बाकी कोड में कहीं चेंज नहीं करना, session के वेरिएबल्स जैसे स्टोर कर रहे थे आप पहले वैसे ही स्टोर करोगे। The only thing you will change in web dot config. ठीक है, अब यहाँ पे ये पेज लोड हो चुका है, session वेरिएबल्स स्टोर किए जा चुके होंगे स्टेट सर्वर के द्वारा। और अब आप नेक्स्ट पेज पे आइए, नेक्स्ट पेज पे आके वेरिएबल्स की वैल्यू गेट कर लीजिए। सो आई होप को आप कि आपको ये समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम session मेंटेन कर रहे हैं InProc सर्वर के थ्रू और आपका जो स्टेट सर्वर है उसके थ्रू, और दोनों के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी आपको समझ में आए होंगे। ठीक है, अब एक चीज और देख लेते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि session timeout की भी रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप चाहें तो session timeout यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि एक मिनट के बाद कोई भी इस session को हैंडल ना कर पाए, यानी इससे ये session timeout हो जाए। इसका इंटरवल होता है शायद, यहाँ पर इंटरवल होता है या टाइम आउट होता है, यस टाइम आउट होता है। यहाँ पर आप डाल दो वन मिनट, तो ये मिनट्स में होता है, वन मिनट का टाइम आउट हो गया। तो वन मिनट तक अगर आप कुछ नहीं करते, उसके बाद अगर आप आ, जो है उस session वेरिएबल को गेट करने की कोशिश करते हो तो आपका session एक्सपायर हो चुका होगा और एक्सेप्शन आ जाएगी। ठीक है, तो इस टाइम आउट के थ्रू वो होता है। ये टाइम आउट आप यहाँ भी दे सकते हो, ये टाइम आउट आप अपने प्रोग्राम में भी दे सकते हो, प्रोग्राम के थ्रू भी मैं आपको दिखाऊंगा। Web form one dot A S P X, आपको वेब फॉर्म वन खोलना है। यहाँ पर आते हैं हम और नेक्स्ट पेज पे आते हैं। अब यहाँ पे गेट session वैल्यू अभी तो मुझे मिल गई, लेकिन अब हम क्या करते हैं, ये दोनों वैल्यूज उड़ा देते हैं और उसके बाद एक मिनट तक मैं कुछ नहीं करूँगा। आप चाहें तो एक मिनट के लिए अपनी जो वीडियो है उसे आगे बढ़ा सकते हैं, सो दैट एक मिनट के बाद जब मैं इसे क्लिक करूं गेट session वैल्यू को तो वो एक्सेप्शन मैं आपको दिखा सकूं।
अभी एक मिनट हुआ नहीं है पूरा, सो मैं इसमें माउस भी नहीं हिला सकता क्योंकि वो फिर session एक्टिव हो जाएगा। जैसे ही कोई एक्टिविटी आप करोगे session एक्टिव हो जाएगा, इसलिए मैं इसमें माउस भी नहीं हिला रहा। सो दैट एक मिनट के बाद मैं एक क्या थोड़ा और ले लूँगा टाइम, सो दैट मुझे इंश्योर हो जाए कि हाँ एक मिनट तो एटलीस्ट लैप्स हो ही चुका है। तो अभी सात बज के छः मिनट हो रहे हैं और सात बज के पाँच मिनट पे समथिंग सेकेंड्स पे मैंने इसको बंद किया होगा। सो एक बार सात बज के सात मिनट हो जाने देते हैं, उसके बाद मैं गेट session वैल्यूज़ पे क्लिक करूँगा। आई होप एक मिनट तो हो ही गया है, सो वेट कर ही लेते हैं सात बज के सात मिनट होने का। यस, अब मैं इसको क्लिक करता हूँ। अब आप ये देखोगे एक्सेप्शन आपकी आ गई। यहाँ पर अगर आप देखोगे system null reference exception, object reference not set to instance of an object. ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आती है। अगर आप चाहो कि यहाँ पर इसको एक्स, अगर आपको इसको यूज़र को कुछ यूजफुल मैसेज देना है तो ट्राई कैच के अंदर आप इसको मेंटेन कर लो। ट्राई है यहाँ पे, यहाँ पे आप कैच दे दो और यहाँ पर एक्सेप्शन आप मेंटेन कर लो, देख लो इसको कि क्या एक्सेप्शन आती है। और यहाँ पर आप इसको कोई भी मैसेज दे सकते हो, अगर आप चाहो तो टेक्स्ट बॉक्स वन में ही लिख सकते हो। Text box one dot text is equal to session expired. ठीक है, उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स टू में भी आप यही कारनामा कर सकते हो, is equal to session expired. ठीक है, तो गलतियां कितने आराम से होती हैं नहीं, आप जो ना करना चाहो वो अगर हो जाए तो कितने गजब तरीके से होता है कि आप उसे सुधार ही नहीं सकते, इतना गंदा होता है कि आपको उसके पीछे जाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। और कुछ अच्छा करो तो ऐसे करते रह जाओ, होता नहीं है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक मिनट तक फिर वेट करेंगे और इस बार हमारे पास टेक्स्ट बॉक्स वन और टेक्स्ट बॉक्स टू में session एक्सपायर्ड आना चाहिए। ऐसे ही session एक्सपायर्ड मैसेजेस आते हैं जब आप कोई एक्टिविटी नहीं करते, वो इसी तरीके से session मेंटेन करते हैं यूज़र का, जो आपके एप्लीकेशंस होते हैं। अगर आप बैंक की वेबसाइट खोलो या कुछ भी करते हो तो वहाँ पे इसी तरीके की चीज़ें होती हैं। इसको वेब फॉर्म वन कर देते हैं, उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं और एक मिनट के बाद, अभी सात बज के आठ मिनट हो रहे हैं, सात बज के नौ मिनट या दस मिनट पे मैं इसको क्लिक करूंगा। तो आप इस वीडियो को करीब डेढ़ मिनट तक के लिए आगे बढ़ा लीजिए।
सात बज के नौ मिनट हुए हैं, तो थोड़ा और टाइम निकल जाए उसके बाद मैं इसे क्लिक करूँगा। माउस हिलाते ही तो session आ जाएगा, इसलिए मैं अभी टाइम भी नहीं देख सकता। So just wait for it. सात बज के नौ मिनट हो रहे हैं, आई विल वेट टिल सात बज के दस मिनट और तब मैं गेट session वैल्यूज़ पे क्लिक करूँगा। ठीक है, सात बज के दस मिनट हो गए, यहाँ पर आ गया session expired, session expired. So I hope कि आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से session मेंटेन होते हैं और किस तरीके से आपका, अगर आपने कोई login एप्लीकेशन बनाया है जिसमें login की ज़रूरत है और login के बाद कोई भूल जाता है, कोई एक्टिविटी नहीं करता, तो आप उसका session एक्सपायर करके आप उसको लॉग आउट कर सकते हैं। ठीक है, session को लॉग आउट कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आप आराम से कर सकते हो। अगर आप चाहो कि आप यहाँ web.config में यहाँ पर नहीं देना चाहते और आप चाहते हो कि आप इसको प्रोग्रामेटिकली दो, तो उसका भी एक तरीका है। उसका तरीका ये है कि आप वेब, वेब फॉर्म वन पे आए और इसके पेज पर आकर के आपने क्या किया, session dot time out, sorry time out, ये आपने दे दिया वन सेकेंड। ठीक है, तो ऐसे भी आप दे सकते हो। सो आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। ऐसे और भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इसमें ऐड करता रहूँगा इस नई प्लेलिस्ट में। सो आप बने रहिए मेरे साथ, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अगली बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए have a nice day and bye bye.